आज है बेंगलोर लेग का चौथा दिन एंड आज के दिन दो धमाकेदार मैचेस हो गए। आज के दिन का दूसरा मुकाबला जो कि यहाँ पे match number 19 Bengaluru Bulls versus UP Yoddhas के बीच में खेला जाएगा। एंड आइए इस मैच का डिटेल में प्रीव्यू फटाफट कर लेते हैं। मैच की इन्फो से शुरुआत किया जाए तो मैच नंबर 19 है जो यहाँ पे Bengaluru Bulls versus UP Yoddhas के बीच में खेला जाएगा रात के 9 बजे श्री कंतीरवा इंडोर स्टेडियम बेंगलुरु में। दोनों ही टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड से नजर डाल लिया जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दोनों ही टीम्स अब तक पीकेएल में तेरह बार भिड़ चुकी है, जहां पे बेंगलुरु बुल्स की टीम आठ बार जीती है, यूपी योद्धास की टीम पांच बार जीती है। एंड लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़े थे तो यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स की टीम ने यूपी योद्धास को 38-35 के स्कोर से हराया था पीकेएल सीजन 9 में। तो ओवरऑल यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स का पलड़ा भारी है हेड टू हेड में। दोनों टीम्स के Starting 7 पर नजर डाल लिया जाए, शुरुआत करते हैं बेंगलुरु बुल्स के साथ। तो ये Starting 7 रह सकती है जहां पे हमें भरत हुड्डा, अभिषेक सिंह, सुशील, सुरजीत सिंह, विशाल लाथर, सौरभ नंदल एंड अमन अंतिल देखने को मिल जाएंगे, जहां पे भरत एंड सुरजीत सिंह ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था पिछले मुकाबले में, सौरभ नंदल भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। यूपी योद्धास की बात किया जाए तो यूपी योद्धास की Starting 7 भी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, जहां पे हमें प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल, विजय मलिक, नितिन पनवर, गुरदीप, नितेश कुमार एंड सुमित सांगवान देखने को मिल जाएंगे, जहां पे प्रदीप, सुरेंद्र गिल डिफेंस में नितिन पनवर, गुरदीप, नितेश एंड सुमित ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। अब दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं फटाफट बता देना चाहता हूं, जिन्होंने भी हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है फटाफट चैनल को ज्वाइन कर लो, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इसमें फ़ायदा यह है कि pro kabaddi के हर एक न्यूज़ से आप अपडेटेड रहोगे। जो भी अपडेट्स आते हैं छोटे से छोटे अपडेट मैं शेयर कर रहा हूँ एंड मैच की कवरेज तो हम शेयर कर रहे हैं डे वन के साथ। तो जिनको भी इंटरेस्टिंग है कबड्डी के न्यूज़ जानने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर लिया जाए, बेंगलुरु बुल्स से शुरुआत किया जाए तो बेंगलुरु बुल्स के रेडिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएंगे भरत हुड्डा, अभिषेक सिंह, सुशील एंड यूपी योद्धास के रेडिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएंगे प्रदीप नरवाल, सुरेंद्र गिल एंड विजय मलिक। साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे यूपी योद्धास का रेडिंग लाइनअप काफी ज्यादा अच्छा है, स्ट्रांग है। बेंगलुरु बुल्स के पास जरूर भरत हुड्डा है, लेकिन इनका साथ कोई भी नहीं दे रहा है, चाहे वो बात विकास कंडोला की हो, चाहे वो बात कोई और रेडर को हो। यहाँ पे अभिषेक सिंह को मौका दिया गया था, लेकिन सिर्फ दो ही रेड किए पिछले मुकाबले में एंड मुझे लगता है कि इस मुकाबले में इनको मौका दिया जाएगा तो अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा। लेकिन as of now UP Yoddhas का रेडिंग लाइनअप काफी बेहतर है कंपेयर किया जाए बेंगलुरु बुल्स से। और देखा जाए यहाँ पे कवर डिफेंडर्स की तो यहाँ पे कवर डिफेंडर्स का भी सेम वही कहानी है, जहाँ पे बेंगलुरु के पास जरूर सुरजीत एंड विशाल लाथर जैसे डिफेंडर है, लेकिन यूपी योद्धास के पास ऐसे डिफेंडर्स है नितिन पनवर एंड गुरदीप, जो ऑलरेडी साथ में अच्छा परफॉर्मेंस दिखा पाए हैं, लेकिन बेंगलोर में वो देखने को नहीं मिल रहा है।
सुरजीत सिंह से एक पॉजिटिव चीज ये देखने को मिला है कि लास्ट मैच में काफी अच्छे टैकल्स यहाँ पे किए थे एंड लेकिन विशाल लाथर नहीं खेल पाए, तो उम्मीद यही करते हैं कि दोनों ही प्लेयर्स साथ में अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस दिखाए, जैसे यूपी योद्धास के cover defenders and corner defenders दिखा रहे हैं। अब बेंगलुरु बुल्स का डिफेंस में यही एक पॉजिटिव है कि सौरभ नंदल चल रहे हैं लेकिन अमन अंतिल नहीं चल पा रहे, तो दोनों को ही आ, साथ में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाना होगा। यूपी योद्धास का कोई यहाँ पे शिकायत नहीं है, दोनों ही raiding lineup and defence lineup काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। अब यहाँ पे उन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन पे सबकी नजरें रहेगी। बेंगलुरु बुल्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि अभिषेक सिंह पे सबकी नजरें रहने वाली है। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इन पे ज़्यादा मौका नहीं मिला, सेकेंड हाफ में सब्स्टिट्यूट होके आए, एक रेड किया, दो टच रेड पॉइंट्स लेके आए, फिर यहाँ पे दूसरे रेड में आउट हो गए। तो मुझे लगता है कि इस मुकाबले में इनको मौका दिया जाएगा तो अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। यूपी योद्धास के खेमे से मुझे लगता है कि सुरेंद्र गिल पे नजरें रहेगी, क्यों ना हो, क्योंकि तेलुगु टाइटंस के अगेंस्ट चौदह रेड पॉइंट स्कोर किया, काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया एंड इस मुकाबले में भी अच्छा दिखा सकते हैं। अब यहाँ पे प्रेडिक्शन टाइम की तरफ आ जाते हैं। मेरी क्या प्रेडिक्शन रहने वाली है इस मुकाबले को लेके। मेरा पहला प्रेडिक्शन यह है कि अभिषेक सिंह इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे अगर इनको इस मुकाबले में प्रॉपर चांस दिया जाए। दूसरा प्रेडिक्शन यह है कि सुमित इस मुकाबले में हाई फाई स्कोर करने वाले एंड तीसरा प्रेडिक्शन ये है कि बेंगलुरु बुल्स की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। अब इसे ये कनेक्ट मत करना कि बेंगलुरु बुल्स की टीम मुकाबला हार जाएगी, अगर बेंगलुरु की टीम अच्छा परफॉर्म करती है तो डेफिनेटली बेंगलुरु की टीम जीतेगी। एंड मुझे अंदर से लगता है कि इस मुकाबले में बेंगलुरु बुल्स अपने गलतियों से सीखेगी एंड अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगी। अब आपको क्या लगता है, क्या बेंगलुरु बुल्स की टीम कमबैक करेगी? अगर हाँ लगता है तो आप रेड हार्ट कमेंट कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि यूपी योद्धास की टीम डोमिनेट करेगी तो आप ब्लू हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए पीकेएल का पॉइंट्स टेबल नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे पहला मुकाबला Jaipur Pink Panthers versus Gujarat Giants का प्रीव्यू किया है, वो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.